हेलो स्टूडेंट्स तो आप लोग कैसे हैं उम्मेद है कि सभी लोग मस्त होंगे और अपने तैयारियों में ब्यस्त होंगे तो आज किस वीडियो में हम आपको तैंथ बोड इक जम दो हजार बाइस के लिए सोसल साइंस का बंबं क्वेस्चन लेकर आए हैं जो आपके परि निश्चीत रूप से ब्याहर बोड में पुछा जाएगा और आप दो पलस दो पलस दो अर्थार्थ छे नमबर बिलकुल इसी वीडियो के बाद प्राप्त कर लिजेगा तो चलिए हम आपको एक एक क्वेस्चन बता देते हैं इसमें आपको हम एक भी प्रस रटने नहीं देंगे आपको समझा कर ही छोड़ेंगे तो इसमें फर्स क्वेस्चन है मुद्रा की परिभासा दे तो मुद्रा क्या है तो इसका अंसर लिखना है आपको मुद्रा बिनमय का वह माध्यम है जो बस्तूओं के मुल चुकाने तथा अन्य व्यवसाहिक दाइत्वों को निप अध्यम मतलब यह होता है कि अगर आप किसी दोकौन में किसी चीज को खड़ीदने जाते हैं मनले आप कुरकुरे खड़ीदने जाते हैं तो वह आपको कुरकुरे देता है और उसके बदले आप मुद्रा देते हैं उसे पैसे देते हैं तो कुरकुरे और मुद्रा के बीद क्या हो रहा है बिन में हो रहा है आपको पैसे दे रहे हैं तभी आपको कुरकुरे दे रहा है तो इसमें क्या हो रहा है तो और बस्तु का ये मुल चुकने में आप कुरकुरे का मुल चुकने के लिए हुआ मुद्रा दे रहे हैं और द्यवसायों में जो है दायतव को निप्टने के लिए इसका इस्तमाल के जाता है और यह सरकार दोरा पारित क्या होता है लागुक क्या होता है और यह सर्व मन होता है यह थर्थ सभी इसे मनते हैं कि यह रूपिया है और किसी बस्तु या सेवा का बिनमे का साफ मतलब समझ ये अदला बदली जो है जब किसी बस्तु या सेवा का बिनमे किसी अन्य बस्तु या सेवा के साथ परत्यक्ष रूप से किया जाता है तब इसे बस्तु बिनमे कहते हैं अर्थार्थ आप किसी बस्तु के बदले दूसरा ब बिन्मे हो गया तो यह बस्तु बस्तु के बीच हुआ बिन्मे खालाता है और है इसके अंतर्गत बस्तु की पर्थ्यक्ष रूप से जो है अदला बदली होती है उधारन के लिए जब किसन गेहुं दे कर जुलाओं से कपड़ा लेता है तब इससे बस्तु बिन्मे कहते हैं क पड़ा के बदले वाद कुछ भी ले दहीक कुछ भी ले आपको वहा कहना है वस्तुू थिन में है तो चलीए अगले प्रसन कि चलते हैं दिस्रा प्रसन है साख क्या है तो साख को हम आपको इस तरह से समझा सकते हैं कि आप जब भी किसी बैक्ति को किसी बैक्ति से आप कर्ज लेने जाते हैं तो वह बैक्ति आपको कर्ज कब देता है जब उसको विश्वास होता है कि आप उसका कर्ज जल्दी लवटा दिजेगा जो विश्वास भरोसा होता है आप पर वही उसी का नम यह पर साख दे दिया तो इसका आपको अंसर लिखना है साख का अर्थ होता है विश्वास या भरोसा करना परंतु साख सब्द का व्यापकर्थ अर्थात एस्टेंडर जो फॉर्म है जब हम किसी ब्यक्ति या संस्ता की साख का उल्लेक करते हैं साख को पडिभासित करते हैं तब इससे इसकी जबता विश्वास किया जा सकता है क्योंकि वह इमंदार है और रिंड जल्दी लवटा देता है तो चलिए नेक्स्ट प्रसंट की और हम चलते हैं चार नमबर का क्वेस्टन है करेडिट कार्ड क्या है जो आजकल आधूनिक यूग में करेडिट कार्ड का इतना परचलन ब बना होता है लेकिन वह मुद्रा का कारी करता है इसलिए प्लैस्टिक मुद्रा का एक रूप है इसके माध्यम से कारधारक अतिरिक्त मुद्रा का भी निसकासन अल्प अबधी के लिए कुछ सर्थों के साथ कर सकता है कुछ कौड डालते हैं आगर आपका थिरी डिजिट का यह सब क्रेडिट काडा हो जाता है जैसे महोगया बीजा काड मुस्टर काड रूपे काड जो है भारत का रूपे काड आते हैं तो नेक्स प्रसन है वस्तु बिनमय परनाली की सबसे बड़ी समस्या क्या । जो बस्तु बिन में परनाली थी उसका सबसे बड़ा दोस क्या था जिसका रण से इसको छोड़ना पड़ा तो इसकी सबसे बड़ी समस्या थी कि जब एक बस्तु को दूसरे बस्तु के बदले दिया जाता था तो उसका मुल निर्धारन कठीन होता था उसका निर्धारन जो और उसके बदले आप हमको मक्का दे रहे हैं एक केजी हम आपको गेहूं दिया आप उन्हें हमको एक केजी मक्का दिया तो घटा हुआ हमको कि नहीं हुआ क्योंकि गेहूं का भाव अलग है और मक्का का भाव अलग है तो उसमें जो है बहुत बड़ा नुक्सान था कि मुल् धारण नहीं था जिस कारण से बस्तु बिनुवय परनाली की सबसे बढ़िया समस्या सीध होती है तो चलिए नेक्ष्ट प्रसंट के और चलते हैं शिक्स नमर का प्रसंट है प्लेस्टिक मुद्रा क्या है यह भी प्रसंट बहुत इंपोर्टेंट है इसको भी आप समझ की जाती है अथवा ATM से पैसे की निकासी की जाती है इसका सबसे बड़ा लाब है कि धेर सारी कागजी मुद्रा ढोने की जरूरत नहीं परती जरूरत के हिसाब से इसका परियोग कर भुक्तन किया जा सकता है एबम बस्तु एबम बस्तु का करेक किया जा सकता है छोटे सहरो में भी इसका परचलन बहुत तेजी से बढ़ा है ATM काड क्रेडिट काड आदी जो है इसका उधारन है कहने का मतलब है कि पलेस्टिक मुद्रा जो है वह आधोनिक रूप में मुद्रा का एक बहुत बड़ा रूप बन गया है महनगरों में चाहिए आप किसी भी चीज का बस्त परचलन बहुत तेजी से बढ़ने लगा आपको उधारन में लिख देना है ATM काड क्रेडिट काड इत्यादी इसी के उधारन है तो आज किस वीडियो में आपको कुल 6 प्रसंद कराए हैं आसा कि आपको ये सभी प्रसंद बहुत ही अच्छे तरीके से समझ आ गए होंगे अ आपको इसी तरह का वीडियो और भी मिलता रहे तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर ले तो मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए जय हिंद जय भारत धन्यवाद